उसके बाद कुछ ही महीने बाद टाइल उखाड़ के वहाँ पे पौधे लगाने का काम शुरू हुआ। क्या मानते हैं आप इस चीज़ को?
ये तो विभाग की थोड़ी मैं कमी मानूँगा कि अगर पहले पौधे ही लगाने थे तो फिर लापरवाही भी मान सकते हैं।
कमी मानेंगे या लापरवाही मानेंगे? विशेष तौर से निगम के जो चुनाव के जितने भी उम्मीदवार थे, मेयर साहब थे, बेसहारा पशु मुक्त कराएँगे तो कहाँ तक मुक्ति पा चुके हैं आप लोग? जनता तो नहीं पा रही, आप लोग।
ऐसा है रमेश जी। तो
सर, वातावरण वहाँ तो बना हुआ है, शहर में तो नहीं बना हुआ। आज के दिन शहर में अगर सेक्टर चौदह में आप जाते हैं, आपकी सैनिया मोहल्ले में आप चलिए, इतने बेसहारा गायें हैं, पशु हैं, उनको कोई जगह नहीं है। और आप लोग कह रहे हैं डेली उठाया जा रहा है, गाड़ी निगम के पास आ गई। मेयर साहब कह रहे थे कि एक संस्था को केडिया फाउंडेशन उनको ये दे दिया गया जिम्मा, उसके बावजूद ही शहर में कुछ हालात सुधर नहीं दिख रहे।
भाई हम ये तो नहीं कह सकते।
सैनिया मोहल्ले की हम लोग बात करते हैं, सैनिया मोहल्ले में पिछले वर्षों में जो काम हुए थे उसके बाद आपके कार्यकाल में पहले यहाँ से बिहारीलाल राणा जी थे जैसे पार्षद थे और यहाँ प्रधान भी रहे, उसके बाद से अब तक आप जब आप बने हो तब से आपने क्या-क्या काम करवाया है जनता को बताइए सैनिया मोहल्ले में विशेष तौर से आपके वार्ड में।
वार्ड में
हम लोग ना सब्जी मंडी से आपकी इधर जो डॉक्टर बनारसी दास गुप्ता की साइड हम लोग आते हैं तो यहाँ पे सड़क टूटी फूटी है, गंदगी आप अगर देखेंगे तो प्लाटों में ना गंदगी के ढेर हैं। और आपके घर के आसपास भी अभी मैं जैसे आ रहा था यहाँ पे सैनी साहब के घर के आगे इस साइड भी वही कूड़ा करकट, अभी भी उसमें सुधार नहीं है। हालांकि बहुत सारे गाड़ियाँ निगम ने ले लिया, सफाई कर्मचारी आप लोग वो कर रहे हैं, उसके बाद स्वच्छ भारत की आप लोग सपने देख रहे हैं।
देखो,
आप सीनियर डिप्टी मेयर हैं इसलिए मैं सवाल आपसे कर रहा हूँ, वार्ड की तो हमने बात की, उसके साथ बहुत सारे ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ सीवर के ढक्कन ऊंचे नीचे हैं, कहीं सफाई नहीं है, गलियाँ टूटी फूटी है। अब वार्ड नंबर बारह की हम बात करते हैं जहाँ पुराने वहाँ से मेयर भी रही हैं शकुंतला राजली वाले, उसकी उनकी एरिया में हम लोग देखें, अमित ग्रोवर जहाँ वो कहते हैं कि बहुत मैंने काम करा लिया, उन्हीं के वार्ड की अगर बात करें सेक्टर तेरह की सड़कें सारी टूटी पड़ी है, इस तरह के हालात है। अब जैसे आपने यहाँ पे नया सड़क बना दिया, इसकी सीवर का ढक्कन इतना है कि अभी मैं गाड़ी से आ रहा था तो नीचे लग गया, इस तरह के वो हालात है, मतलब क्या है इसमें?
ये इसमें मैं थोड़ा विभाग की भी पब्लिक हेल्थ का भी मैं बात कहूँगा।
अमृतवान में भी पूरा काम नहीं हुआ, बहुत सारे जगह ऐसे लोग खबर में डालते रहते हैं, टैग करते रहते हैं कि अमृत योजना, अमृत महोत्सव जो थे पिछले उद्घाटन कर दिए बहुत सारे और उसमें ना अमली जामा नहीं पहनाया गया, उद्घाटन करके छोड़ दिए, एक दो महीने में ठेकेदार छोड़ गया, मामला झुकी तू और दूसरा प्लान आप लोग लेके आ चुके हो।
ऐसा है, उसका कुछ काम रह गया था तो ठेकेदार को सरकार ने उसको नोटिस भी दे दिया था।
आपको लगता है कि इस का जब बरसात आएगी इस वक्त आने वाले समय में तो इस बार पानी खड़ा नहीं होगा आपके क्षेत्र में, आपके इलाके में, और जो खास तौर से मंडी में लोग किश्तियाँ लेके चलते हैं, जैसे बरवाला का हाल दिखता था ऐसा ही?
अगर ये हमारा काम अभी दो महीने तीन में शुरू हो जाता है तो हमें पूरा विश्वास है कि इस बार पानी जो डेढ़ दिन दो दिन खड़ा रहता था ना, अब दो घंटे तीन घंटे में पानी निकल जाएगा।
आपको लगता है जैसे आप पे कह रहे हैं कि मेरे वार्ड में मैंने बहुत काम किया है, शहर में विकास बहुत हो रहे हैं, आपने अधिकारियों के ऊपर भंडा फोड़ दिया कि अधिकारियों की लापरवाही है, अधिकारियों की दोष है, वो ढंग से नहीं करते, हम तो सही है, हम तो एक तरह से साफ़ सुथरे हैं, एक तरह से सफ़ेद कुर्ता पजामा में हम लोग बैठे हुए हैं। तो क्या लगता है अब दोबारा से चुनाव आने वाले हैं, अगर मैदान में जाएंगे तो क्या जनता आपकी बातों पर भरोसा करेगी?
बिल्कुल, क्यों नहीं करेगी। हम तो कोई हमने ऐसे कोई लोगों के झूठे बातें तो कर नहीं रखे।
तो ऐसा तो नहीं है कि अगर पार्टी ने टिकट नहीं दी तो बगावत करेंगे? बहुत ऐसे नेता भी आने वाले समय में बगावत करने वाले हैं, अगर टिकट नहीं मिली तो बगावत कर सकते हैं।
नहीं, हमारा परिवार भारतीय जनता पार्टी से जुड़ा हुआ है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं RSN EXPRESS. जैसे नगर निगम के वार्ड वाइज हम लोग पार्षदों से बात कर रहे हैं और हमने एक मुद्दा उठाया है, विकास में कितना है भ्रष्टाचार। इसी के तहत आज हमारे साथ है वार्ड नंबर चार से पार्षद हैं अनिल मानी जी, साथ के साथ सीनियर डिप्टी मेयर भी, दो जिम्मेदारी है। हम बात करेंगे इनसे, जानेंगे क्षेत्र में विकास को लेकर और शहर में हो रहे विकास में क्या लगता है कि भ्रष्टाचार का बोलबाला चल रहा है या निरंतर एक तरह से विकास चल रहा है, उस पर हम विस्तार से बात करेंगे। अनिल जी नमस्कार।
नमस्कार रमेश जी, नमस्कार
जी। अनिल जी, विकास में कितना छुपा है भ्रष्टाचार?
विकास में भ्रष्टाचार कुछ नहीं छुपा हुआ जी, विकास का काम चल रहा है, दिन प्रतिदिन काम चल रहा है। दो साल कोरोना टाइम में तो काम विकास की रफ्तार थोड़ी धीमी हो गई थी, अब निरंतर काम चल रहा है। बिल्कुल
जी। अनिल जी, एक तरह ना मेन अगर फोकस की हम लोग बात करें, डिवाइडर वाला बहुत बड़ा मामला है एक तरह से। पूरे शहर में डिवाइडर लगाए गए और उसके साथ ग्रिल लगाई गई, फिर टाइल लगाया गया, बड़ा सुंदर बनाया गया था पेंट पुंट करके चमचमाचम। उसके बाद कुछ ही महीने बाद टाइल उखाड़ के वहाँ पे पौधे लगाने का काम शुरू हुआ। क्या मानते हैं आप इस चीज़ को?
ये तो विभाग की थोड़ी मैं कमी मानूंगा कि अगर पहले पौधे ही लगाने थे तो फिर लापरवाही भी मान सकते हैं, आप कमी भी मान सकते हैं।
कमी मानेंगे या लापरवाही मानेंगे?
अगर आपको पौधे लगाने थे तो टाइल लगाने की क्या जरूरत थी, ये तो पहले अधिकारी को देखना चाहिए था। तो पहले विचार करके भाई पर्यावरण के लिए भी, क्योंकि सरकार की भी स्कीमें आती रहती है, नगर निगम का भी है अभियान रहता है कि भाई पेड़ पौधे ज़्यादा हो, क्योंकि कोरोना में हमें पता लगा कि पौधों के बिना, पेड़ों के बिना हमारे को कितनी कमी महसूस हुई।
जी, आपने कहा कि अधिकारियों की कमी रही है, वहीं पे राजनेता हैं, एक तरह से समाज सेवी लोग हैं, या आप लोग जैसे जनप्रतिनिधि है, आप लोगों का भी दायित्व तो बनता है ना। और आप तो सीनियर डिप्टी मेयर हैं, कभी आप लोगों के साथ कोई ऐसा सलाह मशवरा कभी किया नहीं? हालांकि भारतीय जनता पार्टी के कार्यकाल, पिछले कार्यकाल में काम भी हुआ था, तो उस टाइम सलाह मशवरा नहीं हुआ कि शहर में इस तरह का कार्य होने जा रहा है? उसके बाद कार्य होने शुरू हुआ तो जब टाइल उखाड़ने लगे तो आप लोगों को वो नहीं लगा कि ये गलत काम हो रहा है?
नहीं, ऐसे ये तो मीटिंग में, हाउस की बैठक में पास होते हैं, टेंडर भी लगता है, जो सरकार का जो निगम के जो प्रोसीजर है टेंडर लगाने का और का, वो तो सारा उसी के अंदर इंक्लूड होता ही है।
नहीं, टेंडर लगाने का इंक्लूड तो होता है, एक विकास हो रहा है, उसके कुछ महीने बाद उसको तोड़ के फिर दोबारा से वहाँ कोई और काम किया जाए, मतलब इसमें ही भ्रष्टाचार तो इसी में हो गया। एक साल भी नहीं हुआ आपने जिस उद्देश्य के साथ आपने बनाया उसको फिर एक रिवाइज करके दोबारा टेंडर लगाए, दोबारा तोड़ के कुछ और वहाँ आप बना रहे हैं। तो पहले काम जो किया था उसको इस तरह से इम्प्लीमेंट करने के लिए बढ़िया तरीके से जो सोच थी, विचार थी, उसमें कहीं ना कहीं तो वो था गड़बड़ी।
ना, गड़बड़ी तो नहीं कह सकते भैया, विभाग की मैं कमी मानूँगा कि भाई पेड़ पौधे लगाने थे तो पहले उस पर विचार करते, इससे तो विभाग का भी नुकसान है और जनता का भी होता है। लोग तो देखते हैं भी चाहिए क्या कर रहे हैं, भी सरकार क्या कर रही है, इससे सरकार की तो बदनामी होती है ना। भी पहले टाइल लगा दी, फिर इसको उखाड़ दी, अब पेड़ पौधे लगा दिए, तो इसको अधिकारी को इसके में संज्ञान लेना चाहिए कि भी हमें क्या करना है क्या नहीं करना है, तो सोच विचार के काम करना चाहिए।
जी, जैसे टाइल उखाड़ दिया, लगा के चलोगे ठीले टाइल उखाड़ दिया, उसमें लेबर भी लगी, जनता के पैसे भी खराब हुए सारा। अब वो टाइल गए तो गए कहाँ, कहाँ यूज़ किया जा रहा है टाइल?
रमेश जी, टाइल कहाँ यूज़ होती है? वो तो मकान भी हम भी बनाते हैं, अभी मैंने ही बनाया है। जो टाइल वगैरह या कोई पत्थर उखड़ता हुआ तो यूज़ में ही आता है, वो तो मलबे में चल जाता है। मलबा तो कौन लेता है, मलबे को तो उठाने के और पैसे देने पड़ते हैं, तो वो तो मलबे में चल जाती है। टाइल है, पत्थर जो भी लगने के बाद वो निकलता तो है नहीं। मैंने भी अभी अपना मकान बनाया है, कोई पत्थर पुत्थर तो कोई बचे नहीं, तो मलबे में चल जाता है। मलबे वाले तो उठाने के भी पैसे लेके जाते हैं इसमें तो।
तो कुल मिला के अगर बात करें तो करोड़ों रुपए जनता के खराब हुए हैं इस मुहिम में।
ना, करोड़ों की तो नहीं कह सकते भी, जो कुछ नुकसान तो हुआ है सरकार का और ये जनता का ही पैसा है, तो इसमें आगे से हम अधिकारियों से भी कहेंगे भी आगे देख कर करे, जो प्लानिंग है, जो काम है, उसको पहले इंक्लूड करना चाहिए कि हमें यहाँ पेड़ पौधे लगाने हैं या नहीं लगाने हैं, तो सोच विचार कर काम करना चाहिए।
जी, जैसे बेसहारा पशु की बात होती है, आपके जैसे चुनाव आप लोग लड़ रहे थे, भाजपा का नारा ये था कि विशेष तौर से निगम के जो चुनाव के जितने भी उम्मीदवार थे, मेयर साहब थे, बेसहारा पशु मुक्त कराएँगे, तो कहाँ तक मुक्ति पा चुके हैं आप लोग? जनता तो नहीं पा रही, आप लोग।
ऐसा है रमेश जी, मैं आपको बताना चाहूँगा कि 2014 में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी आदरणीय मनोहर लाल जी के नेतृत्व में। तो सबसे पहले, क्योंकि हरियाणा को बने छियासठ में हरियाणा बन गया था, चुनाव भी हो गए, कितनी बार चुनाव हो गए, कभी भी किसी भी सरकार ने इसकी सूद नहीं ली कभी आवारा पशुओं की व्यवस्था की जाए। हमारी सरकार पहली बार, उस टाइम हमारे कृषि मंत्री आदरणीय चौधरी ओम प्रकाश धनखड़ जी थे, जिन्होंने 50 एकड़ ज़मीन फार्म की निगम को दी और 10 करोड़ रुपए की सरकार ने ग्रांट दी, जिसके चार दीवारी शेड वगैरह बनी। उसके बाद नगर निगम को एक जगह मिल गई जहाँ हमारा पशुओं को उठाकर निगम और वहाँ ले जाकर उनकी व्यवस्था भी कर रहे हैं, उनके चारे की, पानी की और रहने की।
ना, ढंडोर में सरकार ने बहुत अच्छी व्यवस्था है, सरकार ने पहल की, ज़मीन दे दी, ग्रांट दे दिया, करोड़ों रुपए आगे, लेकिन वो करोड़ों रुपए आपको लगता है कि वो सदुपयोग हो रहा है वहाँ पे? आज की अगर बात करें तो जब से लेकर ढंडूर में बनने के बाद कितने गायें वहाँ पहुँची है और शहर से कितने गायें डेली ले जाए जा रहे हैं?
रूटीन में अभी बीच में हमारा अभियान थोड़ा बंद हो गया था, लेकिन अभी दोबारा कंटिन्यू दोबारा अभियान चल रहा है। दो गाड़ी भी निगम ने अभी ली है पशु आवारा पशुओं को लिफ्टिंग करने के लिए। अब और आप वहाँ जाकर देखो, इतनी बढ़िया वातावरण बना हुआ है। अगर मैं तो
सर, वातावरण वहाँ तो बना हुआ है, शहर में तो नहीं बना हुआ। आज के दिन शहर में अगर सेक्टर चौदह में आप जाते हैं, आपकी सैनिया मोहल्ले में आपको चलिए, इतने बेसहारा गायें हैं, पशु हैं, उनको कोई जगह नहीं है और आप लोग कह रहे हैं डेली उठाया जा रहा है, गाड़ी निगम के पास आ गई। मेयर साहब कह रहे थे कि एक संस्था को केडिया फाउंडेशन उनको ये दे दिया गया जिम्मा, उसके बावजूद ही शहर में कुछ हालात सुधर नहीं दिख रहे।
भाई हम ये तो नहीं कह सकते कि भाई सौ परसेंट हम इस पर काबू पा चुके हैं, लेकिन हम काफ़ी हद तक इस पर सुधार कर सकें और आगे भी सुधार करते रहेंगे। और गावड़िया कंस्ट्रक्शन और अग्रवाल जी अपने मिड टाउन वालों जी ने मिलकर इनको गौ बहन को लिया है, वो भी बड़ा अच्छा कार्य कर रही है संस्था और निगम भी उनका सहयोग कर रही है। और हम ये तो नहीं कह सकते, लेकिन सरकार हमारी पहली बार सरकार हरियाणा में अगर किसी गाँव गाय के लिए और शहर के पशु वालों के लिए कोई काम किया है तो हमारी सरकार ने किया।
जी। जैसे कि आने वाले समय में चुनाव भी है, लगभग आठ नौ महीने का वक्त आप लोगों का बचा हुआ है, जैसे निगम के चुनाव होने हैं, उससे पहले पहले बेसहारा मुक्त हो जाएगा इस साल।
भाई मैं सौ परसेंट तो नहीं कह सकता, लेकिन काफ़ी हद तक लोग अब राहत की महसूस करेंगे।
जी। सैनिया मोहल्ले की हम लोग बात करते हैं, सैनिया मोहल्ले में पिछले वर्षों में जो काम हुए थे उसके बाद आपके कार्यकाल में पहले यहाँ से बिहारीलाल राणा जी थे जैसे पार्षद थे और यहाँ प्रधान भी रहे, उसके बाद से अब तक आप जब आप बने हो तब से आपने क्या क्या काम करवाया जनता को बताइए सैनिया मोहल्ले में विशेष तौर से आपके वार्ड में।
वार्ड में पार्षद के जो काम है वो साफ़ सफाई के हैं, सड़क के हैं, सीवरेज के हैं, पानी के हैं, पार्कों के हैं, लगभग से काम हमने करवाए हैं। रही बात, एक तो हमारे डोगरन मोहल्ले में पानी की समस्या थी जो अभी पूरा हमारा काम कंप्लीट हो चुका है। दूसरा हमारे सैनी स्कूल के पास जो सैनी सब्ज सैनी समाज भवन हमारा, वहाँ से सब्जी मंडी चौक तक पानी की समस्या हमारी पचास साल की, वो भी हमारी टेंडर भी हो चुका है और जल्दी भविष्य में दस या बीस दिन में उसका काम भी शुरू हो जाएगा। सड़कों के भी वार्ड में सड़कों के भी काम दिन प्रतिदिन चल रहे हैं, पार्कों के भी काम चल रहे हैं। और हमने हमारे जो तीन चार एरिया थे, विजयनगर, संत नगर, मेहता नगर और बड़वाई डाणी में हमने वाटर सप्लाई की लाइन भी डलवाई है। और पानी के लिए वाटर वर्क्स का भी निर्माण हुआ है, पुरानी सब्जी मंडी वही काम तो चलते रहते हैं। पार्कों के भी काम है, जैसे जिम के हैं, सभी पार्कों की देखभाल हो रही है, उनकी समितियाँ बनाई हुई है। जो वार्ड के जो काम है लगभग से काम होते जाते हैं, काम में कोई कमी नहीं है हमारे।
काम में कोई कमी नहीं है, आप काम कर रहे हैं। जैसे कि हम लोग ना सब्जी मंडी से आपकी इधर जो डॉक्टर बनारसी दास गुप्ता की साइड हम लोग आते हैं तो यहाँ पे सड़क टूटी फूटी है, गंदगी आप अगर देखेंगे तो प्लाटों में ना गंदगी के ढेर हैं। और आपके घर के आसपास भी अभी मैं जैसे आ रहा था यहाँ पे सैनी साहब के घर के आगे इस साइड भी वही कूड़ा करकट, अभी भी उसमें सुधार नहीं है। हालांकि बहुत सारे गाड़ियाँ निगम ने ले लिया, सफाई कर्मचारी आप लोग वो कर रहे हैं, उसके बाद स्वच्छ भारत की आप लोग सपने देख रहे हैं।
देखो अभी आप जो चौधरी साहब की कोठी के आसपास कह रहे थे ना, क्योंकि अभी ये रोड बना है और इस ठेकेदार को भी बोल दिया अभी आप इसकी सफाई करवा दो, क्योंकि आरसीसी का रोड होना पानी इसमें डालना पड़ता है, उसी का ही वो मिट्टी
पानी की बात नहीं कर रहा मैं, गंदगी की बात कर रहा हूँ या पॉलीथीन की बात कर रहा हूँ, घर का कूड़े की बात कर रहा हूँ। आपके अथाई है उसके सामने वहाँ देखिए, वहाँ पे भी एक खा, खाली आसपास के इलाके में खाली प्लाटें हैं। उधर से आप लोग ना पार्क की साइड से आएंगे, पार्क की साइड पहले पार्क साफ़ सुथरा होता था, आज की अगर बात करें तो वहाँ सारी गंदगी है। आप स्वयं जाके भी देख सकते हैं, हालांकि हो सकता है आपके पास टाइम की कमी हो।
ना ना बिल्कुल, हमारे तो मोहल्ले में ही रहते हैं, हमारा तो आना जाना थोड़ा लगा रहता है, लेकिन सफाई की बात है, व्यवस्था तो ठीक चल रही है। हाँ, जो रोड की बात कर रहे हो आप सैनिक स्कूल से लेके वहाँ तक, क्योंकि अभी हमें इसमें बड़ी सीवर की लाइन डलवानी है, उसके लिए हमारा काम पेंडिंग पड़ा है कि भाई पहले सीवर की लाइन डल जाए, क्योंकि तीस चालीस साल पुरानी लाइन है जी। वो चाहता हूँ कि वो चेंज होने के बाद इसको नई सड़क का हम निर्माण करवाएं यहाँ पर।
जी, जैसे यहाँ पे एक बस्ती है, उस बस्ती को लेकर भी कई बार बातें हुई हैं, लोगों ने वहाँ पे एक तरह से वो एक तरह म-, म-, जो कबाड़ वो सड़कों पे रख देते थे, एक साइड से लोग आने जाने के लिए, आने जाने के लिए अभी भी वो दुविधा है, समस्या है। हालांकि खोलने की सरकार ने, प्रशासन ने प्रयास तो किया है, लेकिन पूरी तरह से कामयाब आप लोग नहीं हो पाए, तो उसको कब तक आप लोग बिल्कुल दुरुस्त कर देंगे?
उसमें टाइम टू टाइम नगर निगम की जो अतिक्रमण टीम है आकर कार्रवाई भी करती है, जिनके कोई सामान पड़े तो उनका चालान भी करती है। तो अब हम उनसे भी रिक्वेस्ट भी करते रहते हैं कि भैया सामान अपना अंदर रखो, क्योंकि उन्होंने रोड भी बिल्कुल बंद कर देते हैं। तो दिन दिन प्रतिदिन जब भी कोई कमेटी निगम की कार्रवाई होती रहती है और वो चालान भी करती है।
तो शहर में जैसे आप लोगों ने बड़ा सुंदर बनाने की कोशिश की है, जैसे जितने भी महापुरुषों के वो प्रतिमा थी उनको साफ करने की, धोने की कोशिश की और साथ ही साथ तिरंगे लाइट की आप लोगों ने पूरा वो किया। उसी के साथ साथ शहर में बहुत सारी जगह ना सड़कें, क्यों डिप्टी आप सीनियर डिप्टी मेयर है इसलिए मैं सवाल आपसे कर रहा हूँ, वार्ड की तो हमने बात की, उसके साथ बहुत सारे ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ सीवर के ढक्कन ऊँचे नीचे हैं, कहीं सफाई नहीं है, गलियाँ टूटी फूटी है। अब वार्ड नंबर बारह की हम बात करते हैं, जहाँ पुराने वहाँ से मेयर भी रही हैं शकुंतला राजली वाले, उसकी उनकी एरिया में हम लोग देखें, अमित ग्रोवर जहाँ वो कहते हैं कि बहुत मैंने काम करा लिया, उन्हीं के वार्ड की अगर बात करें सेक्टर तेरह की सड़कें सारी टूटी पड़ी है, इस तरह के हालात है। अब जैसे आपने यहाँ पे नया सड़क बना दिया, इसकी सीवर का ढक्कन इतना है कि अभी मैं गाड़ी से आ रहा था तो नीचे लग गया, इस तरह के वो हालात है, मतलब क्या है इसमें?
ये इसमें मैं थोड़ा विभाग की भी पब्लिक हेल्थ का भी मैं बात कहूँगा। अभी हमारी जो मीटिंग थी तो उन्होंने हिसार शहर के बत्तीस सौ तैंतीस सौ पॉइंट ऐसे सीवर के जिनके ढक्कन ऊपर नीचे भी है, उन्होंने इसका एस्टिमेट बना के और भेजा है कि जल्द इस पर भी कोई काम होगा। पूरे हिसार की उन्होंने लिस्ट बना के भेजी है। बत्तीस सौ एक बता रहे थे वो कि जो ऊपर नीचे है, जो रोड में एक्सीडेंट का भी खतरा रहता है तो उसका भी काम देखो एस्टिमेट बना नहीं बना चेक करवाते हैं। हमें हमारी मीटिंग में आएँगे तो उनसे पूछेंगे भाई क्या स्टेटस रहा उसका प्रोग्राम कार्य का।
पब्लिक हेल्थ को लेकर ना पार्षदों सभी दुखी हैं, मेयर साहब भी दुखी है पब्लिक हेल्थ को लेकर, पूरा का पूरा आपका महकमा एक तरह से आप लोग जनप्रतिनिधि सारे दुखी हैं। ऐसा क्या है पब्लिक हेल्थ में काम करना नहीं चाहते है, नीयत नहीं है? और इस बार तो हम बात करें डॉक्टर कमल गुप्ता कैबिनेट मंत्री है, हिसार के ही हैं, उसके बावजूद आप लोगों को पब्लिक हेल्थ से इतनी समस्या क्यों आती है?
ऐसा है रमेश जी, क्योंकि पब्लिक हेल्थ का नई पुरानी कॉलोनियाँ थी अप्रूव्ड होगी और पुरानी लाइन है तीस तीस पैंतीस साल पुरानी लाइन है जो डैमेज हो रही है, काम चल रहा है, अधिकारी भी काम करते हैं, कर्मचारी काम कर रहे हैं, लेकिन अभी इसमें टाइम तो लगेगा। जहाँ मेन दिक्कत आती है वहाँ एक बार अपना कार्य करते हैं, उसको नया भी बदलवाने काम करते हैं, क्योंकि अब पहले अमृत वन में कुछ काम चला है, अब अमृत टू का भी काम शुरू होगा तो उसमें पुरानी जो लाइनें हैं ना सीवरेज की खासकर तो बदलने का कार्य करेगी सरकार। जो सेंटर का पैसा है नगर निगम में, जिससे अपने ये रोड का भी काम, सात रोड में भी काम चल रहा है, अमृत वन, अब अमृत टू में जो पुरानी लाइन है तीस पैंतीस साल की वही बदलने का काम सरकार करेगी।
अमृतवान में भी पूरा काम नहीं हुआ, बहुत सारे जगह ऐसे लोग खबर में डालते रहते हैं, टैग करते रहते हैं कि अमृत योजना, अमृत महोत्सव जो थे पिछले उद्घाटन कर दिए बहुत सारे और उसमें ना अमली जामा नहीं पहनाया गया, उद्घाटन करके छोड़ दिए, एक दो महीने में ठेकेदार छोड़ गया, मामला झुकी तू और दूसरा प्लान आप लोग लेके आ चुके हो।
ऐसा है, उसका कुछ काम रह गया था तो ठेकेदार को सरकार ने उसको नोटिस भी दे दिया था और उसको यहाँ से भी लिख के भेजे उसको ब्लैक लिस्ट किया जाए या अपना काम शुरू करे, और आगे बीच में सात रोड में भी दोबारा काम शुरू हो चुके हैं।
जी, तो आपको लगता है जैसे आप पे कह रहे हैं कि मेरे वार्ड में मैंने बहुत काम किया है, शहर में विकास बहुत हो रहे हैं, आपने अधिकारियों के ऊपर भंडा फोड़ दिया कि अधिकारियों की लापरवाही है, अधिकारियों की दोष है, वो ढंग से नहीं करते, हम तो सही है, हम तो एक तरह से साफ सुथरे हैं, एक तरह से सफ़ेद कुर्ता पजामा में हम लोग बैठे हुए हैं। तो क्या लगता है अब दोबारा से चुनाव आने वाले हैं, अगर मैदान में जाएंगे तो क्या जनता आपकी बातों पर भरोसा करेगी?
बिल्कुल, क्यों नहीं करेगी। हम तो कोई हमने ऐसे कोई लोगों के झूठे वादे तो कर नहीं रखे। सरकार ने जो पूरा विश्वास है बीजेपी सरकार पर, मनोहर लाल जी की नीतियों पर, आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की नीतियों पर लोग विश्वास कर रहे हैं और काम कर रहे हैं लोगों के, गरीब के लिए, किसान के लिए, व्यापारी के लिए सरकार सभी को साथ लेकर काम कर रही है। और हमारे तो मुख्यमंत्री जी का भी नारा था, हरियाणा एक हरियाणवी एक और सबका साथ सबका विकास। नब्बे के नब्बे पूरे हल, हलकों में सम्मान विकास करवाकर आदरणीय मनोहर लाल जी प्रदेश की जनता का भला कर रहे हैं।
सबका साथ सबका विकास तो ठीक है, जहाँ जनता का तो नहीं, नेताओं का विकास जरूर हो रहा है।
नहीं, ऐसा ही ये विकास कांग्रेस पार्टी के राज में और पुरानी सर, जो पुरानी सरकारें उनमें होते थे, यहाँ यहाँ अगर किसी की कोई शिकायत है तो कोई किंतु परंतु नहीं है, ना कोई किसी का पक्षपात करने वाला है।
आप लोगों ने उनको पीछे छोड़ दिया। शिकायत तो सुनी नहीं जाती, मेयर के पार्षदों की शिकायत सुनी नहीं जाती। हाउस टैक्स में एक कंपनी जो वो सर्वे कर गई, उसके बाद आप लोग उनके खिलाफ पेमेंट रोकने के लिए आप लोगों ने फाइल भेज दिया, उसके बावजूद पेमेंट हो गई, आप लोगों की तो सुनती नहीं सरकार।
ना पेमेंट की तो बात वो सेंटर उन्होंने प्रदेश तक का ठेका ले रखा है सेंटर का, लेकिन हमने तो शिकायत की थी कभी हमारे पंद्रह बीस हज़ार आईडी उन्होंने गलत कर दी है, उन्होंने उसका कार्य ठीक करवा दिया, उन्होंने ठीक करवा
कहाँ करा दिया। अभी भी लोग दर दर ठोकरे खा रहे हैं। आप निगम में देखिए कितने लोग लाइन में लगे होते हैं, कहते हैं काम नहीं होता, तीन तीन घंटे आगे खड़े होना पड़ता है, उसके बाद कोई कभी अधिकारी नहीं मिलता, कभी आप लोगों का साइड नहीं चलती, इस तरह की प्रॉब्लम है। और आप कह रहे हैं कि सारा कुछ ठीक हो गया।
ना, उसमें भी काफ़ी सुधार है। पहले तो पच्चीस सौ पच्चीस सौ तीन तीन हज़ार फाइलें पेंडिंग पड़ी थी, अब इतनी वो बात नहीं है। हमारे कमिश्नर साहब और बड़े अधिकारी बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं। जेई तक की भी ड्यूटियाँ लगा गए, हाउस टैक्स में बिठा गए, ये काम को स्पीड से काम करवा रहे हैं। क्योंकि शुरू में कोई भी काम होता है उसमें दिक्कत तो आती आती है। एक बार ये काम सुचारू बढ़िया हो जाएगा। अब देखो लो, पहले पेंशन का काम था, सरकार ने ऑनलाइन किया, खाते में पेंशन आई, वो पेंशन कट गई, वो तो उनके तो अपने आईडी में कोई दिक्कत होगी तो इसलिए, नहीं तो अब तो खातों में आती है पेंशन।
कईयों के पेंशन कट गए। अभी भी फैमिली आईडी की बात करें, जिनके ना कार्ड बनने चाहिए थे पीले कार्ड, उनके नहीं बने, जिनके नहीं बनने चाहिए थे उनके बन रहे हैं। और जहां आप लोग आयुष्मान कार्ड की बात करें, वो लाभ किसको मिलना चाहिए था उनको नहीं मिल रहा है, किसी और को मिल रहा है। मतलब ये क्या है वो?
इसमें थोड़ी ऐसे जब भी कोई ऑनलाइन या कोई ज़्यादा काम होता है ना, उसमें थोड़ी कोई गड़बड़ी आती है। परसों ही हमारे आदरणीय मुख्यमंत्री जी ने कहा है, किसी अधिकारी ने किसी गलत राशन कार्ड काट दिया तो वो अपनी तनख्वाह से उसका अनाज देगा। परसों ही उन्होंने घोषणा करी है। तो और पहले साइट का भी था, और अभी जो रिक्वेस्ट डालते हैं पंद्रह या बीस दिन बाद उसका काम हो रहा है और लोगों के कार्ड बन रहे हैं। पहली बार है जो बीपीएल कार्ड, आयुष्मान कार्ड लोगों को घर मिल रहा है, जो गरीब आदमी जिसका पूरा फायदा उठा रहे हैं।
तो राशन कार्ड की हम बात करें, राशन कार्ड के साथ राशन की भी बात कर लेते हैं। राशन को लेके अभी भी समस्या आ रही है। अब लोग ये कहते हैं कि जो आटा आ रहा है, रोटी बनाएंगे तो ऐसा लगता है कि प्लास्टिक हम लोग चबा रहे हैं।
ना, ऐसी कोई हमारे पास ऐसी कोई शिकायत नहीं आई।
शिकायत आई, हमने कल ही खबर लगाई, फूड एंड सप्लाई विभाग में लोग पहुंचे हैं, शिकायत किए, डिप्टी स्पीकर से भी आज मैंने बात की है, लेकिन आपके वार्ड में भी आप लोग संभाल लीजिए डिपुओं को, ताकि कभी जनता के साथ धोखा हो जाए
ना। वो बिल्कुल मैं ऐसी कोई बात है तो मैं खुद जायज़ा लूँगा जाके डिपो पे, इस बार आएगा तो मैं ज़रूर देख कर आऊँगा। बिल्कुल
चलो, सुनने में ये आ रहा है अनिल मानी इस बार एक तरह से मेयर के चुनाव के लिए तैयार है, मेयर के सपने सपने ले रहे हैं। हालांकि आपके भाई रवि जी पहले वो विधानसभा चुनाव भाजपा से लड़ चुके हैं, तो क्या आज दिमाग में और मन में ऐसी वो भावना है कि इस बार मेयर के चुनाव के लिए, क्यों सीनियर डिप्टी मेयर तो बन गए और डिप्टी मेयर उसके बाद मेयर बनने की आप तलाश में हो?
नहीं नहीं, ऐसा नहीं।
बड़े भाई अपने पैंतीस साल से पार्टी में जुड़े हुए हैं और विधानसभा भी चुनाव उन्होंने लड़ लिया, पार्टी के जिला के अध्यक्ष रह लिए, प्रदेश के भी काफ़ी पदों पर भी रह लिए वो। जब भी पार्टी ने मौका दिया चुनाव लड़ा, हम निगम का चुनाव लड़ा, पार्टी ने सीनियर ड्यूटी में बनाया। अगर आगे पार्टी ने मौका दिया तो भाई चुनाव मेरे का भी लड़ लेंगे, जो पार्टी कहेगी हम तो लड़ लेंगे, हम तो पार्टी के सिपाही हैं।
तो ऐसा तो नहीं है कि अगर पार्टी ने टिकट नहीं दी तो बगावत करेंगे। बहुत ऐसे नेता भी आने वाले समय में बगावत करने वाले हैं, अगर टिकट नहीं मिली तो बगावत कर सकते हैं।
नहीं, हमारा परिवार भारतीय जनता पार्टी से जुड़ा हुआ है और हम तो उस टाइम जुड़े थे पार्टी में जब पार्टी का कुछ कुछ भी नहीं था देखने को। उस पार्टी ने चुनाव भी लड़वाया, पार्टी की मेन जिम्मेवारी भी दी और अब भी बड़ी जिम्मेवारी दी पार्टी ने और आगे भी जिम्मेवारी भी देती रहेगी। हम तो पार्टी के साथ जुड़े हुए हैं, जो
मतलब ये है कि मन में है, दिल में है, अगर पार्टी जो आदेश देगी उस पर हम लोग खरे उतरने का काम करेंगे।
हम पार्टी के साथ हैं बिल्कुल, और पार्टी के संगठन के साथ है।
अच्छा, मतलब दिल में तो ये तो है कि हाँ चुनाव लड़ना है और मेयर का चुनाव लड़ना है।
ऐसा है, राजनीतिक आदमी है, पार्टी चुनाव तो लड़ने के लिए अपने राजनीति में है, सेवा करना है, जुड़े हुए हैं और पार्टी संगठन चुनाव लड़वा रहा है तो हम लड़ रहे हैं, संगठन नहीं लड़वाएगा तो हम नहीं लड़ेंगे। हमने क्या
तो आपने जितने भी अपने विकास कार्य उससे आप कितने परसेंट संतुष्ट हैं?
ऐसा है, कोई भी आप सौ परसेंट तो संतुष्ट नहीं हो सकते। हाँ, जो हमने दो चार काम हमने सोचे थे भी हम बने और ये हमारे काम पूरे तो हमारा बढ़ना सफल हुए। एक तो हमारा काम हो गया डोगरा मोहल्ले वाला, अब ये सैनी मोहल्ले वाला, विजयनगर, संत नगर, जो पानी की समस्या अगर दूर हो जाती है मेरे कार्यकाल में तो हम बनेंगे, हमारा बढ़ना सफल साकार हो।
तो आपको लगता है कि इस का जब बरसात आएगी इस वक्त आने वाले समय में, तो इस बार पानी खड़ा नहीं होगा आपके क्षेत्र में, आपके इलाके में, और जो खास तौर से मंडी में लोग किश्तियाँ लेके चलते हैं, जैसे बरवाला का हाल दिखता था ऐसा ही।
अगर ये हमारा काम अभी दो महीने तीन में शुरू हो जाता है तो हमें पूरा विश्वास है कि इस बार पानी जो डेढ़ दिन दो दिन खड़ा रहता था ना, अब दो घंटे तीन घंटे में पानी निकल जाएगा।
चलो, समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद अनिल जी।
धन्यवाद रमेश जी, और आपके RSN चैनल का भी मैं धन्यवाद करता हूं और आपके फॉलोवर्स का भी और दर्शकों का भी धन्यवाद करता हूं। आप आए और मुझे टाइम दिया। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
जी अनिल मानी जी हैं, डिप्टी सीनियर मेयर हैं। आपसे निवेदन है, आपके वार्ड में जो इनके क्षेत्र पड़ता है वहाँ पे आपको लगता है कोई समस्या है, सीवरेज की है, पानी की है, सफाई की है, अन्य, तो इनसे रिलेटेड कोई भी समस्या है तो आप कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं, फोटो डाल सकें ताकि ये देखकर उस पर सुधार कर सकें। और आने वाले समय में जब चुनाव होगा तो हो सकता है पार्टी ने अगर थपकी मार दी तो मैदान में भी आएंगे, लेकिन दिल में तो इच्छा है, लेकिन पार्टी के ऊपर इन्होंने एक तरह से निर्भर कर दिया, छोड़ दिया, लेकिन पाला बदलने वाला नहीं है, क्योंकि संघ एक तरह से भारतीय जनता पार्टी से शुरू से जुड़ते आए हैं, तो हो सकता है कि पाला तो ना बदले, लेकिन ये है कि अगर आदेश ऊपर की हुई तो मैदान में भी उतरेंगे।